Hello guys, myself Shweta और फाइनली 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 वो दिन आ गया है जिसका हम सबको बहुत बेसब्री से इंतज़ार था। सीबीएसई ने अपनी वेबसाइट पर क्लास टेंथ के बच्चों के लिए सैंपल पेपर सभी सब्जेक्ट के अपलोड कर दिए हैं। अभी तक हमें ये तो पता था कि जो
term 2 है वो सब्जेक्टिव होने वाला है। सब्जेक्टिव मीन्स
को डिटेल में लिखना होगा, सॉल्व कर करके दिखाना होगा, लेकिन ये नहीं पता था कि पेपर में कितने सेक्शन होंगे, कितने क्वेश्चन होंगे और किस तरह से मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो वही चीज़ आज मैं आपको बताऊंगी कि जो लेटेस्ट सैंपल पेपर है उसमें किस तरह से चीज़ों का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। पेपर में तीन सेक्शन हैं, ए, बी और सी। सेक्शन ए में छः क्वेश्चन दिए गए हैं, सेक्शन बी में चार और सेक्शन सी में भी चार क्वेश्चन दिए गए हैं। जो सेक्शन ए है उसमें हर क्वेश्चन टू मार्क्स का है, that mean section A आपका टोटल हुआ ट्वेल्व मार्क्स का। जो सेक्शन बी है उसमें हर क्वेश्चन थ्री मार्क्स का है, दैट मीन सेक्शन बी हुआ आपका ट्वेल्व मार्क्स का। जो सेक्शन सी है जिसमें चार क्वेश्चन है उसमें हर क्वेश्चन फोर मार्क्स का है, तो टोटल हुआ सिक्सटीन मार्क्स। इसीलिए पूरा पेपर आपका है फोर्टी मार्क्स का और इस पेपर को करने के लिए आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा। अभी तक हमें ये भी पता था कि क्वेश्चंस एप्लीकेशन बेस्ड आएंगे, लेकिन किस तरीके के आएंगे ये थोड़ा डाउट था मन में कि कैसे होगा, क्वेश्चन किस तरीके के होंगे। तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप सैंपल पेपर को चेक करिए कि क्वेश्चन किस तरीके से आए हैं, क्योंकि जो वेबसाइट पर पेपर अपलोड किया जाता है ये सैंपल पेपर आप लोगों की सुविधा के लिए, और रियल एग्ज़ाम में जो आपका पेपर आता है दैट मीन्स जो भी आपके एग्ज़ाम मार्च, ऑलमोस्ट मार्च में जो आपके term 2 के एग्ज़ाम होंगे वो एक जैसा सही होता है। वेरिएशन थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है, बहुत ज़्यादा कुछ खास अप डाउन नहीं होता। अब बात है इंटरनल चॉइस की। जो सेक्शन ए है उसमें दो इंटरनल चॉइस दी गई हैं, सेक्शन बी में एक इंटरनल चॉइस दी गई है और सेक्शन सी में भी एक इंटरनल चॉइस दी गई है। और हाँ, एक और ख़ास बात कि सेक्शन सी में दो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन दिए गए हैं जिस तरीके के टर्म वन में आए थे, लेकिन जो सेक्शन सी में चॉइस है वो चॉइस दूसरे क्वेश्चंस में दी गई है। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन में कोई भी चॉइस नहीं है। दैट मीन्स आपको दोनों की दोनों केस स्टडी को सॉल्व करना होगा। तो केस स्टडी की अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। अब देखिए term 2 बहुत मैटर करता है आप लोगों के लिए, वो किस तरीके से, देखिए टर्म वन तो हो चुका है, अब जिसका अच्छा गया वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिसका थोड़ा बहुत ख़राब चला गया है तो उसके लिए ये बहुत अच्छा मौका है अपने आप को शो करने का, अपने मार्क्स में इम्प्रूवमेंट लाने का। तो इसलिए term 2 की बहुत अच्छे से तैयारी करिएगा। और एक और पॉजिटिव पॉइंट है आपकी, क्योंकि, अ, एम सी क्यूज़ में क्या होता है ना कि आर या पार, आर या पार मीन्स अगर आपने ठीक किया तो 1 मार्क, और अगर थोड़ा सा भी कहीं मिस्टेक हो गई तो वो मार्क्स ख़त्म। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, अगर आप थोड़ा भी कर कर आएंगे तो उसके लिए भी आपको मार्क्स मिलते हैं। तो इसीलिए तैयारी अच्छे से करिएगा, आपको अपना पूरा 100% देना है, क्योंकि यही लास्ट चांस है आपके पास में। और डिसअपॉइंटेड बिल्कुल भी नहीं होना है उन बच्चों को जिनका टर्म 1 ख़राब हो गया है, क्योंकि मेहनत करने से सब कुछ मिलता है। तो बच्चों all the best, good luck for your term 2 exam. और इस तरह की लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए साइंस वर्ल्ड चैनल पर। Thank you and bye bye.